नमस्कार, वन इंडिया में आपका स्वागत है। नजर हटी दुर्घटना घटी, ये कहावत आपने सुनी होगी। जरा सी चूक की वजह से कई बार बड़ी गलती इंसान कर बैठता है और जब बात क्रिकेट के मैदान से आई हो तो समझ लीजिए कोई बड़ी घटना हुई होगी, पर ऐसा नहीं है, बड़ी घटना होते होते बच गई। Kagiso Rabada और Faf du Plessis के बीच जोरदार टक्कर हुई। ऐसी टक्कर की लगा डुप्लेसी अब मैच से ही बाहर हो जाएंगे। हो सकता है चोट गंभीर हो, पर ऐसा नहीं था। सबसे फिट खिलाड़ियों में से एक Faf du Plessis तुरंत उठ खड़े हुए और इसके बाद लगे Kagiso Rabada की तरफ देखने। अब आपको बताते हैं कि आखिर हुआ क्या था। दरअसल जब डुप्लेसी 23 रन पर खेल रहे थे तो वो तेज गेंदबाज Kagiso Rabada से बुरी तरह टकरा गए। टक्कर इतनी तेज थी कि दोनों खिलाड़ी मैदान पर वहीं पर धड़ाम से गिर गए। रबाडा तो तुरंत उठ गए थे, मगर डुप्लेसी अधिक चोटिल हो गए और मैदान पर ही बैठे रहे। मामला छठे ओवर का है। रबाडा की गेंद पर डुप्लेसी ने एक हिट किया और सिंगल लेने के लिए दौड़ पड़े। वॉटसन भी बाहर निकले, उनको गेंद का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था। डुप्लेसी की नजर गेंद पर थी और इसी दौरान वो गेंदबाज के छोर पर रबाडा से टकरा गए। रबाडा की नजर भी गेंद पर ही टिकी हुई थी। इस टक्कर से डुप्लेसी और रबाडा दोनों ही नीचे गिर गए, लेकिन रबाडा ने बल्लेबाज को संभाला, यानी कि Faf du Plessis को उन्होंने संभाला। फिजियो ने इसके बाद जांच की और वो वापस से खड़े होकर बल्लेबाजी करने लगे। इसके बाद तो डुप्लेसी ने चौके छक्कों की बारिश कर दी। आपको बता दें, बारहवें ओवर की तीसरी गेंद पर डुप्लेसी ने सिंगल लेकर अपना पचासा पूरा कर लिया, मगर वो इस पचासे का सही से जश्न भी नहीं मना सके। दरअसल जैसे ही डुप्लेसी ने अर्धशतक का जश्न मनाने के लिए अपना बल्ला उठाया, दिल्ली कैपिटल्स ने अचानक ही रिव्यू लेने का फैसला किया, मगर यहां पे दिल्ली कैपिटल्स ने अपना रिव्यू गंवा दिया और डुप्लेसी ने उनतालीस गेंदों का सामना करते हुए अपना अर्धशतक पूरा कर लिया। हालांकि बाद में Faf du plessis Kagiso Rabada के ही शिकार बने। आपको बता दें, दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ इस मुकाबले में साउथ अफ्रीका के पूर्व कप्तान ने अंठावन रनों की पारी खेली। सैंतालीस गेंदों का सामना करते हुए छह चौके और दो छक्कों की मदद से Faf du Plessis ने अंठावन रन बनाए। गौर हो, आईपीएल के तेरहवें सीजन का चौंतीसवां मुकाबला शारजाह के मैदान पर CSK और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला जा रहा है। इस मैच में चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। Faf du Plessis के अर्धशतक के दम पर चेन्नई की टीम ने 20 ओवरों में 4 विकेट के नुकसान पर एक सौ उन्यासी रन बनाए। इस तरह दिल्ली कैपिटल्स के सामने 180 रनों का टारगेट मिला। दिल्ली कैपिटल्स की शुरुआत बेहद खराब रही और पृथ्वी शॉ एक बार फिर से खाता खोलने में नाकामयाब रहे। दीपक चाहर ने पृथ्वी शॉ को पांचवी बार आईपीएल में आउट कर दिया। इस खबर में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।